कक्षा बारह की चित्रकला प्रायोगिक परीक्षा की आज बात करते हैं। इसमें कितने प्रैक्टिकल होते हैं, कितने घंटे के होते हैं, किस प्रकार के होते हैं, तो वीडियो में बने रहिए। वीडियो को शुरू करते हैं। देखो दोस्तों, इसमें दो प्रैक्टिकल होते हैं। पहला होता है वस्तु चित्रण। ये पहला क्या हो गया? वस्तु चित्रण। और नंबर दो जो है वो है चित्र संयोजन। ये जो वस्तु चित्रण है ये है खंड ए, तो हम इस पे लिख देते हैं खंड ए। इसके बाद जो दूसरा होता है वो होता है चित्र संयोजन खंड ब। तो इन दोनों के बारे में बात करेंगे। वीडियो में बने रहिए, कहीं मत जाना, पूरी डिटेल आपको मिलेगी किस प्रकार से चित्र बनाने हैं, कितने टाइम में ये प्रैक्टिकल होंगे, बिल्कुल सरलतापूर्वक एक्सप्लेन करूंगा। तो बारहवीं के सभी बच्चे वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, जुड़ जाएं। ये दो प्रैक्टिकल है। अब ये जो दोनों प्रैक्टिकल है ये होते हैं तीन तीन घंटे के। ये पहला वस्तु चित्रण तीन घंटे का, फिर बीच में लंच हो जाता है दस पंद्रह मिनट का, और फिर दूसरा प्रैक्टिकल तीन घंटे का। और दोनों के जो नंबर है वो समान है, पच्चीस पच्चीस नंबर। वस्तु चित्रण में पच्चीस नंबर और ये चित्र संयोजन इसमें भी पच्चीस नंबर। ये पच्चीस और पच्चीस पचास नंबर का टोटल होता है। बीस नंबर का आप, आपका सत्रांक कार्य होता है, जिसमें हमारी जो फाइल बनती है उसके बीस नंबर स्कूल से जाते हैं। तो ये पचास नंबर के दो प्रैक्टिकल है। अब इनका जो टाइम फिक्स है ना वो है तीन तीन घंटे का। पहला प्रैक्टिकल तीन घंटे, दूसरा प्रैक्टिकल तीन घंटे। कई स्कूलों में क्या है थोड़ा जल्दी भी ले लेते हैं, दो घंटे में भी पूरा कर देते हैं। तो इनका जो समय है, प्रत्येक परीक्षा का जो समय है वो सरकार की तरफ से तीन घंटे का फिक्स किया गया है, लेकिन प्राइवेट स्कूलों में दो घंटे में या डेढ़ घंटे में भी फ्री कर देते हैं, पर पूरा जो समय है वो है तीन तीन घंटे का। तो दोनों प्रैक्टिकल तीन और तीन छः घंटे और लगभग पंद्रह बीस मिनट या आधा घंटे का लंच। तो आपको एक ही दिन लगभग साढ़े छः घंटे स्कूल में ही रहना पड़ेगा। अब आगे की बात शुरू करते हैं। अब जो पहला नंबर का प्रैक्टिकल है वो है वस्तु चित्रण। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि वस्तु चित्रण जो प्रैक्टिकल है वो किस प्रकार से लिया जाएगा या करवाया जाएगा। जैसे कि आपने भी अपनी फ़ाइल बनाई होगी और नाम से भी हमें पता चल रहा है कि वस्तु चित्रण मतलब ज़रूर किसी वस्तु का चित्र बनवाएंगे हमसे। <coughs> तो वस्तु का चित्र आपके सामने रख देंगे, जैसे कप रख दिए, ग्लास रख दिए, बोतल रख दिए या कोई फ्रूट रख दिए, संतरा, सेब, अनार, कुछ भी ऐसा रख देंगे, एक किताब रख देंगे और पीछे कर्टन लगा देंगे, पर्दा, और नीचे टेबल पे लगा देंगे और उसका चित्र बनाना है। जैसे कि अभी ये हम चित्र बना रहे हैं, एक हमने ग्लास बना दिया, इधर ये संतरा बन गया। अब ये दोनों एक किताब के ऊपर रखे हुए हैं, ये आपके सामने रख दिए जाएंगे। कोई चित्र से आपको नहीं बनाना, सामने लाइव सामने रखा जाएगा और सबको एक चंद्राकार सर्कल में, चंद्राकार गोले में, चंद्राकार में या फिर सर्कल में बिठा बिठा देंगे और फिर <coughs> जिस साइड से जैसा दिख रहा है वैसा ड्राइंग करना है और फिर कलर करने हैं। और कलर आपको कोई स्केच कलर या पेंसिल कलर नहीं करने होते, इसमें आपको या तो पोस्टर कलर या वाटर कलर जो ब्रश से और पानी से भरे जाते हैं वो करना होगा। तो एक एग्जाम्पल के लिए एक चित्र बना दिया हूँ मैं, ये चित्र बन गया, नीचे किताब है, एक तरफ संतरा है, एक तरफ ग्लास है, ग्लास में पानी भरा हुआ है आधा। अब ये नीचे जो टेबल है, ये इस टेबल ऐसे तो भूरे कलर की होती है टेबल, लेकिन टेबल पे कोई भी एक कलर का कपड़ा रख देंगे, जैसे पीला रख दिए, लाल रख दिए, और पीछे की साइड एक पर्दा लगा देंगे जो अलग डिफरेंट कलर का, जैसे कि नीचे का पीला कर दिए और संतरा ऑरेंज है तो ऑरेंज से डिफरेंट कलर का, जैसे नीला पर्दा कर दिए। अब इसमें पानी है तो पानी में कलर मिक्स कर देंगे, ग्रीन या कोई भी, मतलब कहने का मतलब है सभी जो कलर है वो डिफरेंट डिफरेंट होने चाहिए। पर्दा ऐसा लगाएंगे जो किसी से मैच ना हो। तो एक टेबल पे पर्दा लग गया, एक पीछे दीवार पे पर्दा लग गया और ये बन गई किताब। एक किताब रख देंगे, मोटी पासबुक रख देंगे, जो भी कोई एमबीडी हो या संजीव की पासबुक हो, इस टाइप की मोटी किताब रख देंगे। और उसके ऊपर बोतल भी रख सकते हैं, ग्लास भी रख सकते हैं या फिर कोई जग भी रख सकते हैं। और ये संतरा रख दिए एग्जाम्पल के लिए, अभी के लिए हमने ये रखा है। अब ये तीन घंटे का आपको समय मिलेगा, इसमें आप क्या करोगे, चित्र बनाओगे और उसमें कलर करोगे और लाइट शेड डार्क ये भी करना है आपको, तो ये कर लोगे। उसके बाद फिर ये प्रैक्टिकल पूरा हो जाएगा। अब ये प्रैक्टिकल पूरा हो गया। अब हम इसको साफ करके नंबर टू की बात करते हैं, जो दूसरे नंबर का है चित्र संयोजन खंड ब, वो भी तीन घंटे का होगा। वो थोड़ा सा हार्ड लगता है स्टूडेंट्स को। क्यों लगता है? क्योंकि उसमें बिना देखे बनाना पड़ता है, उसमें विषय दे दी जाती है, हमें उसमें विषय दे दी जाएगी, इसका नाम है चित्र संयोजन। इसमें मानव आकृतियाँ बनाई जाती है और इसका नियम यह है कि कम से कम तीन मानव आकृतियाँ तो हमें बनानी ही है। ज़्यादा तो आप कितनी बनाओ, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, जितने आप बना सको उतनी बनाओ, पर मिनिमम कम से कम तीन तो मानव आकृतियाँ हमारे कंपोजिशन में होनी ही चाहिए। तो इस कंपोजिशन में हमें विषय दे दी जाएगी। एग्ज़ामिनर आएगा, बोर्ड से बाहर का एग्ज़ामिनर आएगा, स्कूल का कोई एग्ज़ामिनर नहीं होगा वहाँ पर, मौजूद होंगे पर डिसाइड सारे सब कुछ वही करेगा, एग्ज़ाम भी वही लेगा और हमें विषय लिख देगा। जैसे पनघट का दृश्य लिख दिया, श्रमिक लिख दिया। श्रमिक का मतलब श्रम करने वाले, मजदूरी करने वाले, जिसमें कुली हो गए, फावड़ा चलाने वाले मजदूर हो गए, या कोई लकड़ियों का गट्ठर लेके जा रही है कोई औरत, तो वो भी श्रमिक में ही आएगी। फिर एक नृत्य दे दिए या ग्रामीण परिवेश भी दे दिए। अगर ग्रामीण परिवेश दे देते हैं तो थोड़ा इजी हो जाता है, क्योंकि उसमें हम गांव का कोई भी सीन, उसमें श्रमिक बनाओ, पनघट बनाओ, या फिर लोग बैठे हुए, या फिर खेती करते हुए कुछ भी बनाएंगे ना, वो सब कुछ ग्रामीण परिवेश में आएगा। तो अभी के लिए हमने पनघट लिख दिया, श्रमिक लिख दिया, नृत्य लिख दिया, ग्रामीण परिवेश लिख दिया, ये चार लिख देते हैं बस। मैक्सिमम तो और ज़्यादा तो होते हैं, बट इन चारों में से एक तो आ ही जाएगा आपके लिए, अगर इन चार की तैयारी कर लेते हैं। फिर बाकी कभी मेले का दृश्य और बस स्टैंड का दृश्य भी लिख देते हैं, पर एवरेज ये चार पाँच ही आते हैं, इससे ज़्यादा नहीं आता। तो अब हम इसमें से ले रहे हैं, देखो मैं बताता हूँ आपको, जैसे मान लो एक तो पनघट का बता देता हूँ। अब एक ही चित्र से हम पनघट का और श्रमिक का दोनों बना पाएंगे। देखो एक चश्मे चेहरा बनाना आपको, एक चश्मे चेहरे का मतलब होता है एक तरफ देखता हुआ चेहरा। अब ये एक लेडी का चित्र हम बना रहे हैं जो इधर देख रही है, आपके राइट हैंड की, की तरफ देख रही है। अब इसका हाथ ऊपर कर देंगे और ये इसके यहाँ पे बाल है, पीछे चुनरी है। तो हमने ये किया, ये इसका नीचे से बॉडी बन गई और फिर ये नीचे इसका, ये इसकी चुन्नी लटका देंगे ऐसे, ये सर पे से इसकी चुन्नी आ रही है। अब देखो अगर इस चित्र की आप तैयारी करेंगे तो आप पनघट और श्रमिक दोनों ही कर सकते हैं। और नृत्य भी, अगर नृत्य में भी इस लेडी को इतना बना के अगर आप छोड़ दोगे तो वो नृत्य की पोजीशन में आ जाएगा कि एक हाथ उठा रखी है और नृत्य कर रही है। अगर ये वीडियो आपको पूरा परफेक्ट सीखना है कि हमको मानव आकृति में एक लेडी का चित्र सीखना है तो आप मेरे चैनल पे विजिट कीजिए। उस पर मैंने पनघट का दृश्य, मज़दूरों का दृश्य, ये सब बनाया हूँ। लाइव वीडियो भी है, वो भी देख सकते हो। लाइव भी मैंने ये बना के बताया था और वीडियो भी अपलोड करा था। अब ये पनघट का दृश्य हमने बना दिया, मटका बना दिया, इसको इरेज किया और ये लकड़ियों का गट्ठर रख दिए। <coughs> लकड़ियों का गट्ठर रख दिए तो ये क्या हो गया, ग्रामीण परिवेश में भी आ जाएगा ये। और ये श्रमिक टॉपिक मिल गया तो श्रमिक में भी आ जाएगा ये। और नृत्य का आपको बता दिया कि गट्ठर को हटा के और खाली लेडी को खड़ा कर दें तो ये नृत्य में आ जाएगा, क्योंकि उसका एक हाथ ऊपर है। अब ये कुआं बनाने का तरीका देखो, अगर ये पनघट रहेगा तो इसमें कुआं ऐसे बना देंगे। ये इसकी ईंटें बन गई, ये कुएं का ऊपर वाला मुंह हो गया और ये ऐसे ईंटें बन गई। तो बिल्कुल इजी वे में एक कुआं बन गया। अब ये कुआं बन गया तो इसके ऊपर जो घिरनी होती है ना, वो भी बनाएंगे। ये अंदर की दीवार है कुएं की, तो ऐसे उल्टी दिखेगी ईंटें अंदर की तरफ से देखेंगे तो। देखो ऐसे। अब ये करने के बाद जो पानी खींचते हैं ना, वहाँ पे एक चक्री लगी रहती है, आपने देखा हो तो एक पहिया लगा रहता है लोहे का, उस पर रस्सी डाल के और कुएं में लटका देते हैं तो आसानी से पानी खींच पाते हैं। तो ये बन गया, घिरनी लग गई। अब ये जो ऊपर गट्ठर है पहले इसको हटा देते हैं, क्योंकि कुआं बनाए हैं तो मटका रखना ही पड़ेगा हमको, है ना। ये मटका बन गया और ये थोड़ी इसकी डिजाइन कर देते हैं। और अब क्योंकि तीन फिगर मिनिमम थे ना, तो देखो एक तो बड़ा बना दोगे और बाकी दो ऐसे छोटे बना दोगे। एक कुएं के पीछे खड़ी है तो उसका सर दिख रहा है केवल और थोड़ा सा शरीर दिख रहा है, और ऊपर मटका रख देंगे। और पीछे की तरफ का शरीर दिख रहा है क्योंकि वो उस साइड जा रही है, तो नाक नक्श कुछ नहीं बनाना, इतना कर दिए तो दूसरा फिगर हो गया। और एक तीसरा फिगर यहाँ पे ऐसे बना दिए, ऊपर हाथ कर दिए, मटका रख दिए, तो ये बन गया तीसरा फिगर। और ये इसका ऐसे करके ये घाघरा बना दिए, तो ये तीन फिगर हो गए। अब कई स्टूडेंट ऐसे कहते हैं सर एक तो इतनी बड़ी है औरत और दो इतनी छोटी कैसे है। सबके क्वेश्चन नहीं होते, सब समझ जाते हैं, लेकिन कुछ को ऐसा डाउट होता है कि ये छोटी है तो ये बच्ची है क्या कि नहीं। ऐसा नहीं, ये क्या है डिस्टेंस पे दूर जा रही है ये, है ना, पानी लेके और जा रही है तो छोटी दिखेगी, और ये कुएं के बिल्कुल पास में खड़ी है तो ये बड़ी दिखेगी। अब ये इस प्रकार से ये चित्र संयोजन बन गया। अब आप अगर वाटर कलर का जो वो केक आता है ना, जिसमें सभी कलर की डिब्बियाँ सी टिकियाँ होती है, वो ले लोगे तो बहुत बढ़िया रहेगा, क्योंकि उसमें वहीं पे ही गीला किया, मिक्स किया और कलर किया। हम पोस्टर कलर लाते हैं तो उसमें दिक्कत होती है, कलर निकालो फिर मिलाओ, कभी थिक हो जाता है कभी लाइट रह जाता है। तो उससे आप आराम से कलरिंग करोगे। एक ले लोगे बड़ी ब्रश, फ्लैट ब्रश दस नंबर, एक ले लोगे तीन चार नंबर गोल ब्रश, दो ब्रश काफ़ी होती है।
अच्छे से कलर करोगे तो इस प्रकार आपका प्रैक्टिकल हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छा लगा होगा वीडियो। मेरे चैनल पे विजिट करें और पनघट, श्रमिक नृत्य, इनके काफ़ी चित्र है, सब कुछ देखें और सीखें। धन्यवाद।